नमस्कार साथियों, मैं Shiv Singh Meena, SDM Seemapuri, district Shahdara, Delhi. मैं दानिक सर्विस 2018 बैच से हूँ, UPSC एग्ज़ाम 2017 बैच से हूँ। साथियों, मैं आपको अगले जो भी 2022 की prelims दे रहे हैं उनके लिए अगले 15 मिनट में कुछ आपकी हेल्प करने के लिए कुछ टिप्स देना जा रहा हूँ। वो हो सकता है उनसे आपको कुछ मदद मिले एग्ज़ाम में। सबसे पहला आपका टाइमिंग कि आपको इन दौरान किस तरह से आपकी स्टडी करनी है। मेरे हिसाब से जो स्टडी करने का टाइम होगा अमूमन आपको पढ़ने सुबह छः बजे से और रात के दस बजे के बीच में रखना चाहिए। आपको कोशिश करनी चाहिए कि हम रात को 10 से और 6 बजे का टाइम एग्ज़ाम के टाइम के अकॉर्डिंग सोने के लिए रखें, क्योंकि 10 से 6 अगर हम सोते हैं तो हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक इस प्रकार से सेट हो जाएगी कि हमें एग्ज़ाम के टाइम पे ना तो नींद आएगी ना उबासी आएगी और हम प्रॉपर तरीके से एग्ज़ाम को बेहतर तरीके से दे सकते हैं। जनरली देखने में आता है कि लोग हम पढ़ जो अंतिम पंद्रह दिन होते हैं उसमें हम पढ़ते तो बहुत ज़्यादा हैं, बट ये कि अपना बायोलॉजिकल क्लॉक को प्रॉपर सेट नहीं रखते, तो उससे फाइनली क्या एक दिक्कत आती है एग्ज़ाम के टाइम पे, आपका माइंड का अलर्टनेस जो काफ़ी कम हो जाता है और उससे हमें कहीं ना कहीं जो एग्ज़ाम में ऑप्शंस चूज करने होते हैं, जैसे किसी क्वेश्चन के दो ऑप्शन आपको बहुत नज़दीकी लग रहे होते हैं, बट जब हमारी नींद पूरी नहीं हुई होती है उस टाइम पे तो हमें बहुत वो माइंड के अलर्टनेस कम होने की वजह से उन चीज़ों में दिक्कत आ जाती है। तो पहले हम बात करते हैं कि अगले 10-12 दिन में हमें क्या-क्या करना है। सबसे पहले हमें कोशिश करनी है कि इन 10-12 दिनों में हम बेसिक्स पहले पढ़ चुके हैं, तो अब हमारा फोकस करंट अफेयर्स पे ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। जितने भी करंट अफेयर्स हैं उनको हमें 10 दिन में अच्छे से रिवाइज कर लेना है। साथ ही पुराना जो हमने बेसिक्स पढ़ा है उसको भी एक बार पूरी तरह से रिवाइज करने की कोशिश करनी है। इसके लिए हमें कोशिश करनी है कि 12 से 15 घंटे इन अगले 10 दिनों में स्टडी करनी है, मिनिमम 12 से 15 घंटे। दूसरी बात, बहुत सारे साथियों ने Test series ज्वाइन नहीं की होती है, उनका ज़्यादा फोकस हो जाता है कि वो सिर्फ रिवीजन करेंगे, पढ़ेंगे और रिवाइज करने पे फोकस करते हैं और Test series ज्वाइन नहीं करते हैं। जिन्होंने किया उनके लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन जिन्होंने नहीं की लिए उनके लिए मेरी एक एडवाइस है कि आप अगले एक दो दिन में तीन test papers, full length test paper अपने घर पे बैठ के बिल्कुल एग्जाम जैसा एनवायरनमेंट बना के और डे टाइम में सॉल्व जरूर करें और उसको स्ट्रिक्टली दो, दो घंटे में करना है, उससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं लेना। और उसके साथ साथ आपको ओ एम आर सीट भी फिल करनी है। O M R seat fill करने में पूरी सावधानी बरत के ये देखना है कि क्या आप घर पर एक घंटे पचपन मिनट में पूरा काम अच्छे से कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। ये आपको घर पे प्रैक्टिस करनी होगी। इससे ये होगा कि आप अपना टाइम मैनेजमेंट का जो एग्जाम में एक लैप्स हो जाता है या प्रॉब्लम आती है वो आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। इसका सॉल्यूशन आप यहीं पे कर सकते हो। जनरली होता क्या है कि ये जो लोग टेस्ट पेपर से कम सॉल्व करते हैं, एग्जाम एनवायरनमेंट के बिना कर लेते हैं सॉल्व, तो उन लोगों को बाद में एग्जाम में एक प्रॉब्लम आती है, उनका टाइम मैनेजमेंट गड़बड़ा जाता है और एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो मेरा सभी से निवेदन है कि कम से कम तीन टेस्ट पेपर हाल फिलहाल में अभी अगले दो तीन दिन में आप घर पे बैठ के जरूर सॉल्व करें और बिल्कुल उसी तरीके से करना है जिस प्रकार से आपको एग्जाम में करना है।
कई दोस्तों के साथ मैंने ये देखा है कि वो सी सेट जो जीएस सेकंड पेपर है जिसको हम सी सेट कहते हैं, उसको बहुत हल्के में ले लेते हैं। और पिछले दो तीन सालों में तो ये देखने में आया कि बहुत सारे बच्चे जिनका जीएस का बहुत अच्छा स्कोर है लेकिन वो सी सेट में फेल हो जाते हैं। तो मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप कम से कम दो तीन टेस्ट पेपर सी सेट के सॉल्व जरूर करके जाएँ। साथ ही सी सेट के पेपर के दौरान आपको कुछ सावधानियाँ बरतें तो मेरे हिसाब से थोड़ा स्कोर करना आसान हो जाता है। जैसे मान लो आपके पास सी सेट का पेपर आया तो आप पहले शुरू के दो तीन मिनट में ये कीजिए कि वहाँ वो तीन, आपके पास तीन चीज़ें होती हैं, उसमें एक तो रीजनिंग है, एक मैथ है और एक कॉम्प्रेंशन है। तो उनको अलग अलग कर लीजिए। एक तो पेन से मोटी सी लाइन खींच के, जिससे आपको पता चल जाएगा कि मेरा यहाँ पे कॉम्प्रेंशन शुरू हो रहा है, यहाँ पे मेरा मैथ है, यहाँ पे मेरी रीजनिंग शुरू हो रही है पेपर में। तो उस हिसाब से आप सेट कर सकते हो। और मेरा मानना है कि सबसे पहले उसमें मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए, कॉम्प्रेंशन को बाद में रखना चाहिए। और कॉम्प्रेंशन में भी हमें एक काम करना चाहिए कि कॉम्प्रेंशन में मान लो कोई बड़ा कॉम्प्रेंशन है जिसके अंदर की पाँच छः क्वेश्चन है, तो पहले प्रायोरिटी उसको देनी है। और अगर कोई एक कॉम्प्रेंशन है जिसके अंदर एक ही क्वेश्चन पूछा गया है तो उसको बाद की प्रायोरिटी में रखना होगा, क्योंकि अगर हम बड़ा कॉम्प्रेंशन सॉल्व कर रहे होते हैं तो चार पाँच क्वेश्चन कम टाइम में हम सॉल्व कर पा रहे होते हैं, क्योंकि जो भी पैराग्राफ दिया होता है उसको पहले हमें समझना होता है और उसके बाद एक बार हम समझ लेते हैं तो हमारे चार पाँच क्वेश्चन हो जा रहे थे, इसमें हमें बेनिफिट रहता है टाइम का। जो छोटे छोटे पैराग्राफ जिसमें एक ही आंसर एक ही क्वेश्चन होता है तो उसको हम बाद में रखें, तो इससे एक थोड़ा सा सी सेट में भी हेल्प मिल जाती है। अब बात करते हैं कि हमें आ, कि एग्जाम के दौरान पेपर सॉल्व करने के, जैसे जीएस फर्स्ट पेपर आया तो उसको किस प्रकार से सॉल्व करना है। तो मेरे हिसाब से सबसे पहले ये देखना चाहिए कि एक बार हम ये देख लें कि हमारा इसमें दो घंटे में कि जैसे ही पेपर आया तो एक बार फौरी तौर पे उस पेपर पे नज़र डाल लें फटाफट, और वो आपको एक से दो मिनट के अंदर करना है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। फिर आप शुरू से पेपर करना सॉल्व कीजिए। हो सकता है आपका शुरुआत में क्वेश्चंस ऐसे हों जिनमें आप बहुत स्ट्रांग ना हो, जैसे मान लीजिए आप पॉलिटी में बहुत स्ट्रांग हैं बट शुरुआत के क्वेश्चन साइंस के आगे, तो इसमें आपको घबराना नहीं है, आपको पेशेंस बना के रखना है। और उस दौरान अगर आप पेपर सॉल्व करते चल रहे हैं और मान लो आपसे कोई क्वेश्चन हो नहीं रहा है तो आप उस पर ब्लैक पेन से बड़ा सा मार्क कर दीजिए, गोला बना दीजिए। इससे क्या होगा कि आप जब वो बड़ा सा गोला बना होगा जो आपका क्वेश्चन नहीं हुआ है और जो हो गया उस पर टिक करते चलना है, तो जब आप दूसरे राउंड में क्वेश्चन सॉल्व करने आएंगे तो आपको सीधा सीधा नजर आ जाएगा कि हाँ अच्छा ये मेरा क्वेश्चन छूटा हुआ अभी। तो उससे क्या होगा कि आप तुरंत उस पर नज़र पड़ेगी और दूसरे राउंड में उसको सॉल्व कर लेंगे। और अगर दूसरे राउंड में कुछ क्वेश्चन बच जाते हैं तो उनके आगे क्रॉस लगा लेना है कि तीसरे राउंड के लिए, क्योंकि हमें अमूमन तीन राउंड लगाने होते हैं पेपर में। तो उस हिसाब से क्या होगा कि आपको क्लियरिटी रहेगी कि आपको पता रहेगा कि ये मेरा क्वेश्चन छूटा हुआ है। एक लास्ट लेकिन इंपॉर्टेंट बात है कि वो O M R sheet fill करना। जनरली लोग क्या करते हैं, पहले पूरा पेपर सॉल्व करते हैं फिर O M R sheet fill करते हैं। तो उसमें क्या होता है, कहीं ना कहीं हम गलत जो बबल फिल करना होता है ऊपर का नीचे कर देते हैं जल्दी जल्दी में। लास्ट में कई लोगों के तो O M R sheet fill ही नहीं हो पाती है ढंग से, तो सारी मेहनत बेकार चली जाती है। हमें क्या करना है कि जैसे ही एक पेपर का एक पेज कंप्लीट हुआ तो उसी के साथ साथ हमें अपनी O M R sheet fill कर लेनी है। अमूमन 20-25 पेज का पेपर होता है तो 20-25 जैसे एक पेपर एक पेज कंप्लीट हुआ तो उसी टाइम उसका भर लेना है। इस प्रकार से भरना है जिससे क्या छूटने की संभावनाएं गलत हो जाती हैं और गलत ओ एम आर जो फिल होगा उसकी संभावनाएं बहुत सीमित हो जाती हैं। तो साथियों, मेरा सभी से अनुरोध है कि अगले 15-20 दिन आपकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी एग्जाम दे रहे हैं उनको बहुत ही संजीदा और ईमानदारी से निकालिए और कोशिश कीजिए कि आपका टाइम शेड्यूल सही हो। इस टाइम हीट वेव का टाइम चल रहा है तो इसमें अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखिए और अगर आपको किसी प्रकार की कोई हेल्प चाहिए होती है तो आप सैटरडे आफ्टरनून में मुझे मेरी ऑफिस आके विजिट कर सकते हैं। आपको जो भी संभव हेल्प हो पाएगी मुझसे तो मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।